हेलो दोस्तों, मैं ब्रजेश कुमार आपका अपने channel NCERT for government exam में स्वागत करता हूं। दोस्तों देखिए दोस्तों, इस वीडियो में SSC GD के लिए दोस्तों हिंदी का Practice Set लाया हूँ, ठीक ना। हिंदी का Practice Set लाया हूँ दोस्तों। बीस क्वेश्चन है, बीसों क्वेश्चन देखिए आपके एग्जाम में बीस ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो देखते हैं दोस्तों, देखिए पहला देखते हैं सेवेंटी टू से सेवेंटी टू से सेवेंटी सिक्स तक कह रहा है कि प्रत्येक प्रश्न में एक वाक्य दिया गया है, पूरे वाक्य के लिए एक शब्द देना है, एक शब्द में उत्तर देना है, ठीक ना। प्रत्येक के चार विकल्प हैं, उपयुक्त शब्द का चयन कीजिए, ठीक ना। तो देखते हैं दोस्तों, अनेक शब्दों का एक शब्द है। देखते हैं सेवेंटी सिक्स तक और रहा है सेवेंटी टू नंबर की, वह भाई जो अन्य माता से उत्पन्न हुआ हो। तो जो भाई अन्य माता से उत्पन्न हुआ होता है उसको क्या कहते हैं? सहोदर कहते हैं कि औरस कहते हैं, अन्योदर कहते हैं कि दूरस्थ कहते हैं। क्या हो जाएगा आंसर दोस्तों दूसरे का सेवेंटी टू का? सेवेंटी टू का हो जाएगा आंसर दोस्तों अनुदर, अन्योदर कहते हैं, ठीक ना। तो जो दूसरे के गर्भ से, दूसरी माता के गर्भ से उत्पन्न होगा तो उसे अन्योदर कहेंगे, और जो अपनी माता, अपनी माता के गर्भ से दोस्तों उत्पन्न होगा उसको सहोदर कहेंगे। उसको क्या कहेंगे? सहोदर, ठीक ना। तो यानी जो खुद की माता से उत्पन्न हुआ होगा, ठीक ना, याद रखिएगा, एक ही गर्भ से। अगला देख लेते हैं दोस्तों, जिसके बराबर का कोई न हो, जिसके बराबर का कोई न हो उसके लिए एक शब्द बताना है, ठीक ना। ऑप्शन है दोस्तों विलक्षण, अनुपम, असाधारण, लोकातीत। क्या हो जाएगा सेवेंटी थ्री का आंसर दोस्तों? सेवेंटी थ्री का दूसरा सही हो जाएगा, अनुपम कहते हैं, ठीक ना। जिसके बराबर कोई ना हो उसे अनुपम कहते हैं। सेवेंटी फोर है कि गोद में सोने वाली स्त्री, तो गोद में सोने वाली स्त्री के लिए एक शब्द बताना है। अंक या साइनी कहेंगे कि अनिंद्रिय कहेंगे कि सीदित कहेंगे कि इनमें से कोई नहीं। सेवेंटी फोर का क्या हो जाएगा आंसर दोस्तों? तो सेवेंटी फोर का दोस्तों ऑप्शन नंबर दूसरा सही हो जाएगा, अनिंद्रिय कहेंगे, ठीक ना, अनिंद्रिय। अगला देख लेते हैं दोस्तों सेवेंटी फाइव नंबर, जो ईश्वर में विश्वास रखता है उसे क्या कहेंगे? जो ईश्वर में विश्वास रखता है, मेधावी कहेंगे कि अविनीत कहेंगे कि नास्तिक कहेंगे कि आस्तिक कहेंगे। क्या हो जाएगा सेवेंटी फाइव का आंसर? तो सेवेंटी फाइव का दोस्तों आंसर हो जाएगा आस्तिक कहेंगे, ठीक ना। तो जो ईश्वर में विश्वास रखता है उसे आस्तिक, और जो ईश्वर में विश्वास नहीं रखता है उसे नास्तिक कहेंगे, ठीक ना। तो ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा। सेवेंटी सिक्स देख लेते हैं दोस्तों। सेवेंटी सिक्स है कि कष्ट से संपन्न होने वाला, तो कष्ट से संपन्न होने वाला के लिए एक शब्द बताना है। कष्टकारी, कष्टप्रद, कष्ट साध्य कि इनमें से कोई नहीं। क्या हो जाएगा सेवेंटी सिक्स का आंसर दोस्तों? तो सेवेंटी सिक्स का दोस्तों तीसरा सही हो जाएगा, <clears throat> तीसरा कष्ट साध्य कहते हैं। तो कष्ट से संपन्न होने वाले को क्या कहते हैं? कष्ट साध्य कहते हैं, ठीक ना।
सेवेंटी सिक्स है, सेवेंटी सेवन है कि बुरा होना, बुरा काम करने के पश्चात लोग क्या करते हैं? बुरा काम करने के पश्चात लोग क्या करते हैं? घबराते हैं, शर्माते हैं, चिल्लाते हैं कि पछताते हैं। क्या हो जाएगा सेवेंटी सेवन का आंसर? तो सेवेंटी सेवन का दोस्तों पहला सही सही हो जाएगा, घबराते हैं, ठीक ना। तो जो बुरा काम करेगा तो वो क्या करेगा, घबराएगा ही। कान, कान काटना मुहावरे का क्या अर्थ होगा? कट खन्ना होगा? नहीं। देखिए मुहावरा अगर पूछेगा दोस्तों तो जो लिखा रहेगा उसका वही आंसर नहीं होगा, ये जानिएगा। तो कान काटना मतलब कट खन्ना होना ये नहीं होगा, चतुर होना, मूर्ख होना, विनम्र होना। क्या हो जाएगा दोस्तों सेवेंटी एट का आंसर दोस्तों? तो देखिए दोस्तों मूर्ख होना ये तो नहीं होगा, कान काटना मतलब मूर्ख होना ये भी नहीं होगा, ठीक ना। उसके बाद कटखना होना ये भी नहीं होगा, विनम्र होना, कान काटना विनम्र होना, कोई हिंदी ये नहीं लिख रहा है। कान काटना मतलब चतुर होना, तो किसी का कान काट लेना मतलब चतुर, चालाकी वाला काम करना, ठीक ना। क्योंकि दिमाग के पास कान होता है तो किसी का कान नहीं काट पाएंगे तो चतुर वाला काम है ये। तलवार की धार पर चलना का अर्थ क्या होगा? देखिए नुकीला होना, तलवार की धार पर चलना मतलब नुकीला होना नहीं, पराजित होना, ईर्ष्या करना, कठिन कार्य करना। देखिए दोस्तों ईर्ष्या मतलब घृणा तो करने से कोई मतलब है नहीं, तलवार की धार पर चलना। पराजित करना से भी मतलब नहीं है, नुकीला से भी मतलब नहीं। देखिए दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, कठिन कार्य करना। यानी अगर तलवार की धार पर चल रहा है कोई तो एकदम कठिन कार्य ही कर रहा है, ठीक ना, क्योंकि तलवार की धार पर चलना आसान नहीं है, तो ये कठिन कार्य हो जाएगा। अस्सी नंबर देख लेते हैं दोस्तों, चिकना घड़ा होना का क्या तात्पर्य है? चिकना घड़ा होना का क्या तात्पर्य है? चिकन होना, तो अभी मैंने बताया कि जो लिखा रहेगा वही नहीं होगा, तो चिकन होना ये नहीं है। समृद्ध होना, भयभीत होना, निर्जल होना, क्या हो जाएगा आंसर दोस्तों? अस्सी का, तो अस्सी का दोस्तों तीसरा सही हो जाएगा, निर्जल होना, ठीक ना। उड़ती चिड़ियों के पंख गिनना, तो देखिए दोस्तों उड़ती चिड़ियों के पंख गिनना का क्या अर्थ होगा एट्टी वन का। देखते हैं होशियार होना, अनुभव होना, मतलबी होना, मूर्ख होना। तो देखिए दोस्तों उड़ती चिड़ियों के पंख गिनना मतलब मतलबी होना, तो ये तो होगा नहीं मतलबी होना। मूर्ख होना ये भी कोई बा, बात नहीं हुआ। आ, पंख गिन ले रहा है यानी वो अनुभव का काम कर रहा है, तो अनुभव होना, ठीक ना। होशियार भी नहीं होगा, अनुभव होना, उसके पास अनुभव है तो पंख गिन रहा है, ठीक ना। ये एक चिड़िया के दो पंख होते हैं तो यहाँ पर दस चिड़िया उड़ रही है तो बीस पंख हो जाएगा, तो ये अनुभव वाली बात है, ठीक ना। एटी टू देख लेते हैं, सफ़ेद झूठ का अर्थ क्या है? सफ़ेद झूठ का अर्थ क्या है? सच होना, अपूर्ण पूर्णतः असत्य, कि अभिमान की शिष्ट। क्या हो जाएगा एटी टू का आंसर दोस्तों? तो एटी टू का दोस्तों दूसरा सही हो जाएगा, एटी टू का दूसरा सही हो जाएगा पूर्णतः असत्य। सफ़ेद झूठ मतलब पूर्णतः असत्य।
अगला देख लेते हैं सो eighty three, eighty three number question है कि पत्थर की तल लकीर होने का अर्थ क्या है? कि पत्थर की लकीर होना मतलब कोई पत्थर है और पत्थर पर लकीर खींच दिया गया तो इसका मतलब क्या है कि कठोर होना, कठिन होना, अमिट होना कि मिट जाना। तो पत्थर की लकीर, पत्थर पर लकीर काटेंगे तो मिटेगा तो है ही नहीं, तो मिट जाना तो ये नहीं होगा, अमिट होना यही हो जाएगा दोस्तों। तीसरा सही हो जाएगा एटी थ्री का। अगला देख लेते हैं दोस्तों, डोरे डालना का अर्थ क्या होता है? तो कोई अगर डोरा डाल रहा है मतलब इसका मतलब क्या है कि प्रेम में फंसाना, दुखी करना, ये तो मतलब नहीं है। डोरे डालना मतलब दुखी करना, बांधना, डोरे डालना बांधना अर्थ नहीं निकल रहा है। फंदे डालना ये भी नहीं अर्थ निकल रहा है। प्रेम में फंसाना ये है, डोरे डालना मतलब प्रेम में फंसाना। तो एटी फोर का पहला पहला सही हो जाएगा। एटी फाइव है कि तू डाल डाल मैं पात पात का क्या अर्थ है बताइए। तू डाल डाल मैं पात पात, जैसे को तैसा, चालाकी का उत्तर चालाकी से देना, ऊंची कल्पना करना, जमीन पर न रहना। क्या हो जाएगा एटी फाइव का आंसर दोस्तों? तो एटी फाइव का दोस्तों दूसरा सही हो जाएगा, एटी फाइव का दूसरा सही हो जाएगा। चालाकी का उत्तर चालाकी से देना, ठीक ना। तू डाल डाल मैं पात पात मतलब आपसे मैं एक कदम आगे चल रहा हूँ, ठीक ना। तो इसका मतलब कि मैं चालाक चालाकी से उत्तर दे रहा हूँ, ठीक ना। अगला देख लेते हैं दोस्तों, नौ दिन चले अढ़ाई कोस, नौ दिन चले अढ़ाई कोस का अर्थ क्या है? बहुत धीमी गति से काम करना, बहुत धीमी गति से चलना, अधिक समय में का आ, कम काम करना, हरामखोरी करना। एटी नाइन एटी सिक्स का क्या हो जाएगा आंसर दोस्तों? तो देखिए दोस्तों एटी सिक्स में कह रहा है कि नौ दिन चले अढ़ाई कोस, और दूसरा ऑप्शन देखिए बहुत धीमी चाल से चलना, ये नहीं होगा दोस्तों। नौ दिन चले और बहुत धीमी चाल से चलना ये नहीं होगा, बहुत धीमी गति से काम करना ये होगा, ठीक ना। बहुत धीमी गति से काम करना ये होगा, ठीक ना। अगला देख लेते हैं दोस्तों एटी सेवन, कबीर की भक्ति का स्वरूप क्या है बताइए। कबीर की भक्ति का स्वरूप क्या है, मतलब किस स्वरूप में कबीर भक्ति किया करते थे? ऑप्शन है दोस्तों सगुण, सूफी मतवादी, वैष्णव मतवादी, निर्गुण। एट्टी सेवन का क्या हो जाएगा आंसर दोस्तों? तो एट्टी सेवन का दोस्तों चौथा सही हो जाएगा, निर्गुण। निर्गुण से संबंधित है दोस्तों कबीर, ठीक ना। एट्टी एट देख लेते हैं, तुलसीकृत रामचरितमानस की भाषा क्या है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि रामचरितमानस जो तुलसीदास ने लिखा है दोस्तों उसकी भाषा क्या है, किस भाषा में है? ऑप्शन है दोस्तों भोजपुरी, ये तो होगा नहीं, बुंदेली, ब्रज, अवधी। क्या हो जाएगा एट्टी एट का आंसर दोस्तों? तो एट्टी एट का दोस्तों चौथा सही हो जाएगा, ठीक ना, अवधि हो जाएगा।
अगला देख लेते हैं दोस्तों, जयशंकर प्रसाद का संबंध किस काव्य कृति से है, प्रवृत्ति से है? तो किस काव्य प्रवृत्ति से संबंधित है दोस्तों जयशंकर प्रसाद? छायावादी, प्रयोगवादी, प्रगतिवादी, इनमें से कोई नहीं। क्या हो जाएगा एटी नाइन का आंसर दोस्तों? तो एटी नाइन का दोस्तों पहला सही हो जाएगा, ठीक है। एटी नाइन का पहला छायावादी से संबंधित है जयशंकर प्रसाद। जयशंकर प्रसाद की कृति याद रखिएगा दोस्तों, जयशंकर प्रसाद की कृति एक कामायनी याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है कामायनी, ठीक ना। ध्रुव स्वामिनी याद रख लीजिएगा, ध्रुव स्वामिनी, ध्रुव स्वामिनी, ध्रुव स्वामिनी, ठीक ना। मोबाइल से वीडियो बनाता हूँ तो लिखने में थोड़ा दिक्कत होता है, तो समझिए। ध्रुव स्वामिनी कामायनी ये जयशंकर प्रसाद की ही कृति है। नब्बे नंबर देख लेते हैं, जयशंकर प्रसाद की रचना चंद्रगुप्त निम्नलिखित में से क्या आता है? ये भी याद रखिएगा, चंद्रगुप्त किसकी रचना है? जयशंकर प्रसाद की है, ठीक ना। तो चंद्रगुप्त निम्नलिखित में से क्या है दोस्तों? कहानी है कि खंड काव्य है कि नाटक है कि उपन्यास है? क्या आ जाएगा नब्बे का आंसर? तो नब्बे का तीसरा सही हो जाएगा दोस्तों, नाटक है, ठीक ना। अगला देख लेते हैं दोस्तों नाइन्टी वन नंबर कि चंदन विष व्यापत नहीं लिपटे रहत भुजंग, प्रस्तुत पंक्ति के रचयिता कौन है? कि चंदन विष व्यापत नहीं लिपटे रहत भुजंग के रचयिता कौन है? नाइन्टी वन का क्या हो जाएगा आंसर दोस्तों? तो नाइन्टी, नाइन्टी वन का दोस्तों ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, ठीक ना। ये रहीम की कृति है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे, ठीक ना। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों।